हेलो फ्रेंद्स गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टो वा यूट्यूब चैनल तो कैसे आप सभी लोग आई होब के एकदम बढ़िया होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो स्कूल के लिए आप लोगों को बता ही था कि कल हम देज रात में शादी से लोटे तो सुबह उठने में थोड़ा साधिकत हो रही थी अक्चली उठने का बिल्कुल भी मन नहीं था मैं तो खेर उठ गई थी अलाम मैंने पांच बजे का रखा था वो तो मुझे तेज नीद की से सुनाई भी नहीं दिया फिर उठते उठते मुझे बज़ गया था छे और वैभा पाठका छे बज़े की बज़ाए उठे साथ बज़े हां फिर वी रेडी तो हो चुका है एपसलिटली डाइट वैभा मुझे कह रहा था कल रादी मम्मी कल में स्कूल नहीं जाओंगा ल बस यह है कि नीद न आए स्कूल में अचली मुझे न अभी देखो मेरी आंके बहुत चोटी चोटी हो रही हो मुझे नीद सी आ रही है लेकिन ना आए तो फ्रेंस चलते हैं स्कूल को क्योंकि टाइम हो चुका है सीधा टाइम एट सेवन तो मैने न फटाफट से खाना भी बनाया प्रॉपर सब्जी रोटी बनाई है मैंने आज तो मांकी दिनों जैसे मैं बोहा वगे न बना घ क्योंग है इनकली बनाए नहीं नहीं बनाना था तो मैंने फटाफट से गोबी काती और सबजी बनाई और बांकी काम रहे रखा है भी वो दिन माव करके करूँ नेक्स आपकी टर्ण बेटे चलो नेक्स कौन है इनके पीछे चलिए आपकी टर्ण आ गई बॉल उठाओ आप भी चलिए किसकी टर्ण है नेक्स नेक्स्ट मौमादर्श चलिए जाए वहाँ जाए बॉल लेने ऐसे नहीं चलिए रन चलो आपको कैसे बताया था बॉल उठाके जिक जैक इधर से इधर इधर से इधर ऐसे परण ने क्राण करेंगेंगाए जिक जाएका उर्ण है आप अप वापश जाओ वैरी गओड अब आप और जाओ वापश जाओ वापश जाओ वैरी गओड ऐसे ऐसे दोर करो इसमें से फिर दर निकलो ऐसे चाओ मैं मैं आउंदी का ना पराई का दाज ऐसे तिलारी और मेरे उंडी पे लगजा तो फ्रेंड्स स्कूल से आने के बाद मैं इतना थक गई थी और मुझे आ रही थी बहुत तेज नीच जैसा कि मैं रात को भी दीड से सोई थी शादी से लोटने के बाद तो मैं सोई और मुझे टाइम का पता ही नहीं चला जब भार अंधेरा-ंधेरा सा हो गया तो तब मेरी आंख खुली और आज में दीडी का बेटा आया हुआ है क्योंकि उकल शादी में आया हुआ था तो मुम्मे ने कुछ सामान भेज रखा घर से तो वो देने के लिए अच्छा आया है एक गूलु हाइश तो पिटेगा मेरे हाथ से वेभव पिट जाएगा मेरे हाथों से तो फ्रेंड्स यह हैं लास्ट वीक लास्ट वीक मतलब क्योंकि लास्ट वीक इसलिए गह रही हूँ तो कि कल परसों में फिर से फ्राइडे आने वाला है और यह देख मेरी घर के लिए मेरे बसकी नहीं है इतनी मतर को घानी वेपार है तो फाइनली मेरी मटर छिल चुकी है और मैं गुल्लू को कह रही हूँ कि ये मटर ले जातू घर और नाना नानी को मटर का पुला और किछिडी सब खिलाना तो डोस्तों गुलू कहरे रहा है महुस्वी हां मटर मिल खान। ऐसा जो और सैंहार दोड्या है आज ज़ती है आज बहुत ज़ती हुग लेकि यह पूरी ना ले जा,παत तो यह सोश मैं किखाथिक दर सेखंए सही है c!」 तो मैं बना रही है, फिल हाल खाना और फिल मैं से आप लोगों से उसके बाद तो फिल्म जैसा कि सुबह सुबह मैंने बना लिए चाई तो दोस्तों जैसा कि मैं हो चुकी हूं रेडी और मैंने वैबो की टीफिन भी लगा दी है आपनी भी लगा दिया हम लोगों को भखता है पार-बार मोटर नहीं ले जाता हो मैंने मैं durum मल नहीं बंत्तर व्यक्तति मैं फोड़े नहीं वहरें में लख मंखेलीगता करा झाल तो फ्रेंस में आ चुकी हूं फाइनली घर बहुत चुकी हूं और घर आकर के डारेक्ट कीचन में आ चुकी हूं देखिए मैंने अभी कपड़े भी नहीं चेंज किये हैं और मैं बनाने लगी हूं वैब हो के लिए कुछ नास्ता ये रात का थोड़ा चावल बचा हुआ था मैंने रात में चावल बनाया था तो अभी मैं इसी को मटर, प्याज, टमाटर वगेरे डालके फ्राइ कर लिए उसको बहुत पसंद है फ्राइट राइस तो गल्दी बनाते हैं और उसके बाद जाना है मुझे वैब हो को लेने के लिए तो फ्रेंस जैसा कि हो चुकी है शा स्कूल में एक टीचर पहले रहा करती थी तो उनका आज शादी है तो शादी का इंविटेशन पूरे स्टाफ के लिए था तो जैसा कि मैं भी जॉइन कर चुकी हूं स्कूल तो मैं भी जा रही हूं स्टाफ के साथ शादी में तो वैडिंग पर्टी है दीपती तियार हो र मिलते हैं आप लोगों को डारेक्ट वैन्यू में पहुंचने के बाद और वो भी रेडी होने के बाद तो गाइस फाइनली हो चुकी हूं रेडी शादी के लिए और मैंने अपना ये वारा ड्रेस पहल लिया है आज फर्स टाइम में स्कूल के स्टाफ के साथ जा रही हूं ये वेह दिन पार्णी तो मेरा लद्डू कोपल कई सार लगा रहा है लगा नहीं लगा ज़ लगा रहा देशन्ग काहार अधा एा है झाकि कि मम्मी आ रही है अभी तो गाइस फाइनली दीपती भी रेडी हो चुकी रेडी हो के आ चुकी है से हैलो अब हम चलते हैं तो ये कुछ असरे की डेकोरेशन कि मेरा दोरे मॉन ले रहा है तो फ्रेंड्स फाइनली हो चुक है हमारा खाना भी और बच्चे भी खा रहे हैं और इदर चल रहा है मायम औरो का फोटो सेशन और कुस टीचर्स जा चुकी है अच्छली वो मुझे भी नहीं मिली तो दूला जैमाला स्टीच पर आ चुका है और हम जा रहें दूले को देखने फिर हम जाएंगे दूलन से मिलने क्योंकि हम लोग हैं दूलन की तरफ से तो दूलन से मिलना जरूरी है तो अभी हम जाने वाले हैं दूलन से मिलने और फिर हम उसके बाद जाएंगे तो फ्रेंज इधर अभी जैमाला के लिए तियारी चल रही है मतलब जैमाला होएगी वहाँ पे और उसके लिए यह सब रेट कर रहे हैं फिल्धाल तो फ्रेंज हम जहा रहे हैं दुल्धन से मिलने और दुल्धन को आप लोग उसे भी मिल वहाँगी आप लोग भी देखिएगा दुल्धन कैसी है बताएगा ज़िए जोग देखिए फोटो सेशन के लिए तो भी रखी हुए यहां पे देखो प्यता नहीं कौन से जमाने की कि अधी है बताएगी है यह जो रहे हैं और दीए बताएगा बताएगा कि जEए जईकम का के बताएगा भी कौन से टॉचाइबाबा ऊगल्धन करब का दुल्धन के प्रेंगाजन का दूएबागा लोगजन के लिए पद्दावाब दूचाइबादे से फिवा नहाजन के तो फ्रेंट्स, फाइनली हम जाने लग गए है घर को और विस्ती दियोर ने आ लिया हैं? सब आये थे, सब चले गए हैं तो फ्रेंट्स, फाइनली आ चुके हैं हम घर और धेर सारा खालिया पेट एकडम भर गया है मैं रोज सोचती हूँ मैं कम खाऊंगी लेकिन ऐसा था नहीं है पता नहीं क्या खाने को देख करके मैं खाने की तरफ को अट्रैक्ट हो जाती हूँ और जो भी था मतलब शादी में गए थे तो खाना ही था लेकिन अब थग गए हैं बहुत तेज की नीद आने वाली है मैंने सुबह के लिए कीचन एकत्म साफ कर दिया है और में डाल दूंगे कपड़े और अभी हम सो जाते हैं सुबह क्या बनाना है मैंने कुछ भी नहीं सोच रखा अभी लेकिन मैं वीडियो को कर रही हूं और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जानने वालों के साथ सबी के साथ शेयर कीजिए तो मिलते हैं नेक्स व्लॉग में तब तक के लिए बाबाई और टेक केर